हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं योग से होता है आध्यात्मिक और शाररिक विकास रामस नहीं संप्रदाय खेडापापीट के आचारिय पुर्शोतमदास महराज के सानित्य में चल रहे चातुरमास आयोजन में खेडापापीट के उत्रादिकारी गोविंद्रम शास्ते की प्रेना से प्रात्ते योग शिविर का आयोजन हुआ इस दोलान योग शिविर पर प्रकाश दाते वे उन्होंने कहा कि वर्तमान समय में प्राचीन योग पद्यती को धारन करना परम आवश्यक हो गया है योग से आध्यात में केवं शाररिक पिकास होता है कथा के अंतरकत गुरुवानी पर प्रवचन करते वे उन्होंने कहा कि मनिश्य के भीतर जीवात्मा है वो इश्वर की सत्ता है सत्संद वारा प्राणी अपने वास्तविक सहरू को पहचानता है इसलिए मानव जीवन में सत्संद परम आवश्यक है खेडापा आचारे चरण ने बताया कि मानव को पारमार्तिक जीवन जीना चाहिए क्योंकि परमार्त ही सच्चा धन है कथा के बाद बालकों का संस्कार शिवर रखा गया जिसमें सैकडो बालक बालकाए उपस्तित हुई गोविंद रम शास्ति एवं मदनलाल पुंगलिया ने बालकों को गीता के श्लोक और गीता वाचन का तरीका बताया साथ ही बड़ों को प्रणाम और सम्मान करने की बाद कही जोदपुर से जागरुक टीवी की रिपोर्ट